प्रेज द लॉर्ड. आप सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवादी हूँ आज का दिन दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हम सबके जीवन में जोड़ दिया। हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें, अनगिनत बार धन्यवाद दें, क्योंकि हमारा प्रभु इसी योग्य है। एक नया संदेश लेकर मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज का संदेश फल के विषय में है। हम जानते हैं कि गलातियों पाँच के बाईस तेईस से जो आयत है उसमें नौ प्रकार के फल दिए गए हैं, लेकिन ये फल जो है ये अलग है। ये परमेश्वर की ओर से विशेष गिफ्ट है जो उन लोगों को दिया जाता है जो ये पांच काम पूरे करते हैं। पांच फल मैं आज आपको बताऊंगा। ऐसे इन पांच कामों को जब हम करते हैं तो ये पांच फल परमेश्वर हमको अलग से देता है। वो, वो आत्मिक फल अलग है, लेकिन ये पांच आत्मिक बातें हैं जो परमेश्वर हमें देता है, अलग से गिफ्ट है। ये विशेष स्पेशल गिफ्ट जिसे कहा जाता है वो ये गिफ्ट है। अगर आप चाहते हैं ये स्पेशल गिफ्ट आपको मिले तो ये पांच बातें आपके जीवन में होनी बहुत ज़रूरी है। और जो आखिरी वाला जो है वो बहुत ही विशेष है, बहुत ही विशेष है। देखिएगा, पूरा संदेश सुनिए और जानिए कि वो कौन से गिफ्ट हैं जो परमेश्वर हमको देता है, लेकिन कब देता है, हमें क्या करना पड़ेगा इन गिफ्ट को पाने के लिए। क्योंकि वचन में लिखा है, पहला कुरिन्थियों नौ और उसके चौबीस पद में लिखा है कि दौड़ में तो दौड़ते सभी हैं, इनाम वही ले जाता है जो जीतता है। तुम ऐसे दौड़ो कि जीतो। तो ये इनाम है, गिफ्ट है परमेश्वर की तरफ से, पांच गिफ्ट जो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो पूरा संदेश सुनिए और इसे शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। True Pearls में आज का बहुत ही आसान सवाल है और वो सवाल है कि भजन संहिता नब्बे अध्याय किसने लिखा है। अगर आप जानते हैं तो उसे कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए कि जिद है सच को फैलाने की। ये नंबर बहन रेखा का है, आप इनसे प्रार्थना करवाइए। बहुत बड़े-बड़े काम यहाँ पर परमेश्वर कर रहा है। बीमारियां दूर हो रही हैं, परेशानियां दूर हो रही हैं, चिंताएं दूर हो रही हैं लोगों की। बहुत सारी गवाहियां यहाँ से आ रही हैं। तो आप भी अगर चाहते हैं कि आपके जीवन में भी परमेश्वर काम करे तो इस नंबर को डायल कीजिए और फ़ोन कीजिए बहन रेखा को, उनसे प्रार्थना करवाइए। परमेश्वर आपके जीवन में ज़रूर काम करेंगे। Praise the Lord. एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए और विनती करता हूँ प्रभु आज के इस वचन को शेयर करने में मेरी मदद सहायता कर। मेरे होठों को, मेरे दिले दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा और मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बात इस वचन में छिपी है वो हम पे प्रकट करना। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानियां, दुख, तकलीफें, क्लेश, लड़ाई झगड़े, तफरके, मनमुटाव, बांझपन, कर्जा, और प्रभु जी बेरोजगारी और नशा हर एक घर से दूर कर दे। अपने बच्चों को भला चंगा रख प्रभु जी, बीमारियां दूर कर प्रभु, और अपने बच्चों को आनंदित रख, ताकि तेरे बच्चे गवाही दे सकें कि यीशु मसीह ने हमारे जीवन में बड़ा काम किया है। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। Praise the Lord. तो आइए इस प्रेज द लॉर्ड। तो संदेश है कि आत्मिक फलों से अलग, आत्मिक फलों से अलग पांच वो महान फल, वो विशेष गिफ्ट जो परमेश्वर हमको देता है। इससे पहले हम सबसे पहले देखेंगे यूहन्ना रचित सुसमाचार पंद्रह अध्याय और उसके आठ पद में क्या लिखा है। यहाँ लिखा है कि मेरे पिता की महिमा इसी से होती है कि तुम बहुत सा फल लाओ, तभी तुम मेरे चेले ठहरोगे। बहुत सा फल, नौ फलों से बात नहीं बनने वाली है, बहुत सा फल परमेश्वर हमारे जीवन में चाहता है। और वो चाहते हैं कि हम ऐसे काम करें कि परमेश्वर हमको वो फल दे और वो फल हम में नजर आने पाए। Praise the Lord. तो सबसे पहले हम देखेंगे नीति वचन बाईस अध्याय और उसका चार पद। देखिए कौन सा फल परमेश्वर हमको देना चाहता है। लिखा, नम्रता और यहोवा का भय मानने का फल धन, महिमा और जीवन होता है। ये वो फल है जो सबको चाहिए। धन किसको नहीं चाहिए? सभी को चाहिए। और महिमा किसको नहीं चाहिए? कौन नहीं चाहता कि मेरी बड़ाई हो? सबको चाहिए। और जीवन किसको नहीं चाहिए? सभी को चाहिए। तो इसके लिए हमें करना क्या पड़ेगा? ये गिफ्ट हमें परमेश्वर देगा, ये धन परमेश्वर देगा, ये महिमा परमेश्वर दिलाएगा और ये जीवन हमें परमेश्वर देगा। लेकिन इसके लिए एक काम बताया गया ऊपर लिखा है नम्रता। नम्र स्वभाव जब हमारा होगा, और नम्र स्वभाव ही ये दर्शाता है कि हम परमेश्वर के भय में चलने वाले लोग हैं। नहीं तो जो अकड़ के फिरते हैं वो कभी भी नम्र नहीं हो सकते। क्यों? क्योंकि उनके अंदर परमेश्वर का भय नहीं है। तो लिखा है नम्रता और यहोवा के भय मानने का फल धन, महिमा और जीवन होता है। ये पहला फल है जो परमेश्वर हमें देता है। ये तीनों चीजें किसको नहीं चाहिए? मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए। धन, कौन सा धन? जब हम देखते हैं दस अध्याय, नीति वचन दस अध्याय और उसके बाईस पद में, तो वहां पर क्या लिखा है देखिए, धन यहोवा की आशीष ही से मिलता है और वह उसके साथ दुख नहीं मिलाता। धन परमेश्वर की आशीष से मिलता है और वो उसके साथ दुख नहीं मिलाता। महिमा भी परमेश्वर हमें दिलाता है और जीवन भी परमेश्वर ही हमें देता है, क्योंकि जीवन कौन है? प्रभु यीशु मसीह। Praise the Lord. तो ये पहला फल है जो परमेश्वर अपने लोगों को देता है, जो नम्रता से अपने जीवन को व्यतीत करते हैं और परमेश्वर के भय में बने रहते हैं। Praise the Lord. दूसरा फल सभोपदेशक की पुस्तक चार अध्याय और उसका नौ पद, यहाँ लिखा है एक से दो अच्छे हैं क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल मिलता है। एक से दो, ये एकता को दर्शाता है, ये एकता को दर्शाता है। जब हम एक होकर आ, काम करते हैं तब अच्छा फल परमेश्वर हमको देता है, उस परिश्रम का फल हमें अच्छा मिलता है। तो ये दूसरी बात है, जब हम अकेले किसी काम में लगे रहते हैं और हमसे नहीं बन पड़ता तो हमें किसी सहायक की ज़रूरत होती है। वो सहायक कोई भी हो सकता है, हमारा दोस्त, हमारा भाई, हमारी बहन, हमारी माँ, हमारा बाप, हमारा बेटा, बेटी, कोई भी हो सकता है। और पवित्र आत्मा परमेश्वर हमारा सहायक हो सकता है। तो यहाँ पर लिखा है कि एक से दो अच्छे हैं क्योंकि उनके परिश्रम का फल अच्छा होता है। ये दूसरा पॉइंट है। तीसरा पॉइंट देखेंगे नीति वचन 23 अध्याय और उसके 17 और 18 पद में लिखा है, तू पापियों के विषय में डाह ना करना, दिन भर यहोवा का भय मानते रहना, क्योंकि अंत में फल होगा और तेरी आशा ना टूटेगी। Praise the Lord. ये कौन सा फल है? ये कब देता है फल? जब हम बुड़बुड़ाना कुड़कुड़ाना छोड़ देते हैं। हमारे अंदर बहुत एक ऐसी प्रवृत्ति है कि हम दूसरों को देखकर बहुत परेशान हो जाते हैं। ये लिखा है कि तू पापियों के विषय में डाह ना करना, ये रीस ना दिलाना, अपने मन में कुड़कुड़ाना नहीं, बुड़बुड़ाना नहीं कि ये क्या कर रहे हैं वो क्या कर रहे हैं। उनके लिए प्रार्थना करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब कोई हमारे कहने से नहीं सुधरता तब हमें उसके लिए प्रार्थना करनी चाहिए ताकि परमेश्वर उसे सुधारे, क्योंकि जो परमेश्वर कर सकता है वो हम नहीं कर सकते। परमेश्वर सब कुछ कर सकता है। तो लिखा है कि तू पापियों के विषय में डाह ना करना, दिन भर यहोवा का भय मानते रहना। ये नहीं कि जब प्रार्थना करने बैठ गए तभी परमेश्वर का भय हमारे अंदर है, नहीं तो सारा दिन हमने कुछ भी किया नहीं। दिन भर यहोवा का भय मानते रहना, क्योंकि अंत में फल होगा, उसका फल हमें अच्छा मिलेगा और हमारी आशा जो है वो नहीं टूटेगी। हमारी आशा, जो भी आत्मिक आशाएं हैं हमारी, वो हमारी आशा कभी नहीं टूटेगी। ये तीसरा पॉइंट है। चौथा पॉइंट हम देखेंगे भजन संहिता 127 अध्याय और उसका तीसरा पद। यहाँ लिखा है कि देखो लड़के यहोवा के दिए हुए भाग हैं, गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है। गर्भ जो है, गर्भ का फल जो है, संतान जो है, वो परमेश्वर की ओर से हमें मिलती है। नहीं तो लोग जिनके पास संतानें नहीं हैं वो बहुत लाखों करोड़ों रुपया खर्च करते हैं, इलाज करवाते हैं, इधर उधर जाते हैं, जैसा लोग कहते हैं वैसे ही करते हैं। लेकिन जब हम परमेश्वर के पास आते हैं, प्रभु से प्रार्थना करते हैं, घुटनों के बल बैठ जाते हैं, आंसुओं से प्रार्थना करते हैं, तब परमेश्वर हमारी झोली को इस फल से भर देता है, इस फल से भर देता है। लिखा देखो लड़के यहोवा के दिव्य भाग हैं, गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है। गर्भ का फल परमेश्वर की ओर से प्रतिफल है। तो ये चौथा फल परमेश्वर हमें देता है जिसकी हर एक घर में ज़रूरत है। तो वो कहाँ से मिलेगा? वो परमेश्वर देगा हमें। कोई डॉक्टर या कोई आ, जो दूसरे जादू टोना करने वाले लोग हैं वो हमें संतान नहीं दे सकते। संतान किसके पास है? परमेश्वर के पास। दरवाजे वही खोलता है, कोख वही खोलता है, बांझपन वही दूर करता है। बाइबल पढ़ेंगे, कुछ स्त्रियां हैं जो बांझ थी, हन्ना हो गई, रिबका हो गई, सारा हो गई, ये एक बांझ थी, परमेश्वर ने इनकी कोख को खोला और इन्हें संतानें दी। तो इसी तरह से क्या परमेश्वर हमारे जीवन में काम नहीं करेगा? करेगा। लेकिन यहाँ पर लिखा है कि लड़के यह वक्त यह भाग है, गर्भ का फल उसकी ओर से प्रतिफल है। अपनी समस्या परमेश्वर के पास रखें, उससे बोलें प्रभु मेरे पास संतान नहीं है, तू मुझे संतान की आशीष दे, मेरी नाम धराई दूर कर। हम हन्ना से सीखें। जब हम पढ़ते हैं हन्ना के विषय में पहला सैमुअल में, तो वहाँ पर वो चर्च में जाती है, वहाँ पर पास्टर भी बैठे हैं एली, और वो लेकिन वो क्या कर रही है, रो रो के प्रार्थना कर रही है, अपने हृदय की बातें खोलकर परमेश्वर से कह देती है और परमेश्वर से एक संतान देता है जिसका नाम सैमुअल रखा जाता है। तो हम इससे सीख सकते हैं, हमें गर्भ का फल अगर चाहिए तो हमें परमेश्वर के पास आना पड़ेगा। ये फल हर एक परिवार की ज़रूरत है। आखिरी फल जिसके विषय में मैंने कहा था ये बहुत विशेष है। हम देखेंगे पांचवा और आखिरी फल जिसके विषय में मैंने आपको शुरू में ही बताया था कि ये जो है वो बहुत विशेष फल है, ये कब हमको मिलेगा इसके विषय में भी जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये है मत्ती रचित सुसमाचार पांच अध्याय और उसका ग्यारहवें पद। यह लिखा है, धन्य हो तुम जब मनुष्य मेरे कारण तुम्हारी निंदा करें और सताएं और झूठ बोल बोलकर तुम्हारे विरोध में सब प्रकार की बुरी बातें कहें। बारह पद में लिखा है, आनंदित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है, इसलिए कि उन्होंने उन भविष्यवक्ताओं को जो तुमसे पहले थे इसी रीति से सताया था। ये सताव जो है हमारे लिए फल है, बड़ा फल है जो स्वर्ग में हमारे लिए रखा हुआ है। दोस्तों, ये सताव ही है जिसके कारण आज मसीहत और ज़्यादा आगे बढ़ रही है। दोस्तों, हमने देखा है कि अभी यूपी में एक पास्टर की मार मार कर हत्या कर दी, मारा उनको और वो उनकी डेथ हो गई। कितने दुख की बात है ये। ये सताव हमारे इस जीवन में और आएंगे क्योंकि बाइबल इस विषय में बताती है, लेकिन इसका प्रतिफल जो है, इसका फल जो है, सबसे बड़ा फल यही है। लिखा है, आनंदित और मगन होना क्योंकि तुम्हारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है, बड़ा फल है। और लिखा है कि इसलिए कि उन्होंने उन भविष्यवक्ताओं को जो तुमसे पहले थे इसी रीति से सताया था। तो अब हम भी सताए जा रहे हैं, तो इसमें हमें आनंदित होना चाहिए क्योंकि हमारे लिए स्वर्ग में बड़ा फल है। तो ये पांच फल परमेश्वर की ओर से विशेष, अ, अ, उपहार है, विशेष उपहार है परमेश्वर की ओर से, स्पेशल गिफ्ट जो परमेश्वर हमको देता है। ये पांच काम हमको करने पड़ेंगे तभी ये पांच गिफ्ट हमको मिलेंगे। दोस्तों, अगर आपको भी कोई ऐसी वर्स नज़र आती है जिसमें वो फल परमेश्वर हमें देना चाहता है, उसके एवज में हमें क्या काम करना पड़ेगा, वो ज़रूर आप कमेंट्स में लिख दीजिए, ताकि जो लोग कमेंट्स पढ़ते हैं वो जान सके कि हाँ, छः, सात, आठ, नौ, दस और भी फल हैं जो परमेश्वर हमें देना चाहता है। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। यदि आज आपने कुछ नया सीखा है तो कमेंट्स में जरूर लिखिएगा और इस वचन को शेयर कीजिए ताकि और भी लोग इन बातों को जान सकें। True Pearls में आज का सवाल है कि भजन संहिता नब्बे, भजन संहिता नब्बे किसने लिखा है? अगर जानते हैं तो कमेंट्स में लिख दीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका जवाब मिल ही जाएगा। Praise the Lord. मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। ये नंबर बहन रेखा का है, इनको आप कॉल कीजिए, डायल कीजिए इस नंबर को और इनसे प्रार्थना करवाइए। परमेश्वर आपके जीवन में बड़े बड़े काम करेंगे। अगर अभी तक आपने मेरे इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे, नया वीडियो नई जानकारी आपके पास पहुंचे, तुरंत पहुंचे। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आगे बढ़ाइए ताकि मेरी हौसला अफजाई हो, लोग इन सच्चे वचनों को जान सकें और परमेश्वर की महिमा कर सकें। Praise the Lord. आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए। और इन पांच फलों में से अगर आपको कोई भी फल चाहिए, अगर पांचों चाहिए तो वो काम करना आज ही से हम शुरू करें, मैं भी और आप भी, ताकि हम इन फलों को पा सकें। Praise the Lord. परमेश्वर आप सबको आशीष दे।